हाय दोस्तों, आज हम बात करेंगे Lamotriz 25 मिलीग्राम्स टैबलेट्स के बारे में। ये टैबलेट एपिलेप्सी और बाइपोलर डिसऑर्डर को मैनेज करने में कैसे मदद करती है, ये समझते हैं। Lamotriz 25 मिलीग्राम क्या है? Lamotriz 25 मिलीग्राम्स Tablet में Lamotrigine होता है। ये एक एंटीकॉन्वल्सेंट मेडिकेशन है जो एपिलेप्सी और बाइपोलर डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट के लिए उपयोग किया जाता है। ये कैसे काम करता है? Lamotrigine ब्रेन के न्यूरॉन्स की अबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। ये सीजर्स और मूड स्विंग्स को स्टेबलाइज करता है, जो एपिलेप्सी और बाइपोलर डिसऑर्डर के पेशेंट्स को रिलीफ प्रोवाइड करता है। किसको उपयोग करना चाहिए? Lamotriz 25 मिलीग्राम्स Tablet उन लोगों के लिए प्रिस्क्राइब्ड होती है जो एपिलेप्सी, सीजर्स को मैनेज करने के लिए जो एपिलेप्सी के पेशेंट्स को होता है, बाइपोलर डिसऑर्डर, मूड स्विंग्स और एपिसोड्स ऑफ मैनिया और डिप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए जो बाइपोलर डिसऑर्डर के पेशेंट्स को होता है। कैसे लेना है? Lamotriz 25 मिलीग्राम्स Tablet को doctor के इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग लें। ये यूजुअली दिन में एक या दो बार लिया जाता है, लेकिन डोसेज आपकी स्पेसिफिक कंडीशन और doctor के एडवाइस के हिसाब से वेरी कर सकती है। टैबलेट को पूरी पानी के साथ लें। साइड इफेक्ट्स। Lamotriz के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि हेडेक, डिजीनेस और नोसिया। कभी-कभी सीवियर साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे स्किन रैश, जो सीरियस हो सकता है, मूड चेंजेस या सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस। अगर आपको कोई सीवियर साइड इफेक्ट्स फील हो तो तुरंत अपने doctor से कंसल्ट करें। इंपॉर्टेंट टिप्स। अपने doctor के इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से फॉलो करें और डोसेज को एडजस्ट ना करें बिना doctor की एडवाइस के। मेडिकेशन को सडनली स्टॉप ना करें बिना doctor की गाइडेंस के, क्योंकि ये सीजर्स या मूड स्विंग्स को वर्सन कर सकता है। अगर आप किसी और मेडिकेशन या health कंडीशन के अंडर हैं, तो अपने doctor को इन्फॉर्म करें। कंक्लूजन। तो ये था Lamotriz 25 मिलीग्राम्स टैबलेट्स के बारे में। अगर आपको अपनी मेडिकेशन या health के बारे में कोई क्वेश्चंस है तो अपने doctor से ज़रूर पूछें। देखने के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें।